100 साल राज करके गए अंग्रेज हम पे। जब ये यहाँ आए थे हमने तो नहीं इनसे पूछा था कि भाई हिंदी आती है क्या? ये कहानी मैंने शुरू की थी।
तो दोस्तों जैसा कि इस साल दो बड़ी एक्शन फिल्में देखे यानी पठान और जवान, अब Shahrukh Khan लेकर आ रहे हैं डंकी फिल्म, जो कि इनकी दोनों पिछली एक्शन फिल्मों से बिल्कुल अलग रहने वाली है। अब ऐसे में दोस्तों क्या डंकी फिल्म भी Shahrukh Khan के नाम फिर एक बार इतिहास रच पाएगी, बात करेंगे इस बारे में। तो फाइनली दोस्तों आज Rajkumar Hirani के निर्देशन में बनी Shahrukh Khan की इस साल की तीसरी one of the most awaited film Dunki का ट्रेलर आ चुका है और जिसे Drop 4 के नाम से रिलीज किया गया है। तो दोस्तों सीधा मुद्दे की बात करेंगे तो हेलो दोस्तों, My talks के एक और फ्रेश एपिसोड में आपका स्वागत है। जैसा कि इस साल के शुरुआत से लेकर अभी नवंबर के मंथ तक एक से बड़ी एक एक्शन फिल्में आई है, Pathaan, Jawan, Tiger 3, Animal. Fans ने सभी को भर भर के प्यार दिया है और अब साल के आखिरी मंथ में Shahrukh Khan एक फैमिली ओरिएंटेड फिल्म लेकर आ रहे हैं जिसे आप अपने पूरे परिवार के साथ आराम से बैठकर देख सकते हैं। और हमेशा की तरह Rajkumar Hirani इस फिल्म में भी एक जबरदस्त सोशल मैसेज देने वाले हैं जो देशभक्ति और हिंदी इंग्लिश दो भाषाओं को लेकर कुछ बड़ा ही दिखाने वाले हैं, जो आपको रुलाएगा भी और हंसाएगा भी, जिसकी कुछ झलक आपको ट्रेलर में भी देखने को मिलने वाली है। काफी यूनिक और कलरफुल ये ट्रेलर है जो आपको ये फील कराता है कि ये फिल्म एकदम फ्रेश और यूनिक होने वाली है, जो डेफिनेटली सभी को एंटरटेन करने वाली है। और दोस्तों ट्रेलर को देखने के बाद ये कहना गलत नहीं है, Rajkumar Hirani प्लस Shahrukh Khan, ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर तबाही मचाने वाली है और Shahrukh Khan के नाम साल खत्म होते होते एक और बड़ी ब्लॉकबस्टर देने वाली है। जी हाँ दोस्तों, Shahrukh Khan फिर से यंग और ओल्ड अवतार में नजर आने वाले हैं, जहां ट्रेलर में भी दिखाया गया कि Shahrukh Khan अपनी कहानी किसी को सुना रहे हैं, जहां जवानी से लेकर बुढ़ापे तक का सफर फिल्म में दिखाया जाएगा कि किस तरह हार्डी ने दूसरे देशों में सफर किया और उस बीच उसके साथ क्या क्या हुआ। और दोस्तों जिस तरीके के विजुअल्स देखने को मिल रहे हैं, ऐसा लग रहा है कि फिल्म में हर एक कैरेक्टर काफी इंटरेस्टिंग होने वाला है, जो फिल्म खत्म होते होते सभी के दिल पर अपनी छाप छोड़ने वाले हैं। बाकी दोस्तों Shahrukh Khan के लुक्स भी इस बार भी काफी सरप्राइज कर रहे हैं। ओवरऑल कहें तो ये फिल्म काफी कलरफुल और एंटरटेनिंग होने वाली है, जो सभी के दिल पर अपनी याद छोड़कर जाएगी। बाकी दोस्तों अगर आपने फिल्म का ट्रेलर देखा है तो आपको फिल्म का ट्रेलर कैसा लगा और आप कितने एक्साइटेड है फिल्म को लेकर कमेंट करके जरूर बताएं। साथ ही वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और मूवी से रिलेटेड ऐसे इंटरेस्टिंग अपडेट्स के लिए My talks को सब्सक्राइब कर लें। मैं मिलता हूं आपको नेक्स्ट अपडेट के साथ।